आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं saving account के बारे में। जी हाँ, saving account मतलब बचत खाता के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि saving account क्या होता है, saving account क्या होता है और saving account से हमें क्या फ़ायदा मिलता है, क्या फ़ायदा होता है और saving account किस प्रकार की सुविधाएँ मिलती हैं, उसमें क्या सुविधाएँ दी जाती है और saving account कैसे ओपन किया जा सकता है, मतलब कैसे अपना saving account, सेविंग खाता हम खुलवा सकते हैं बैंकों में। और saving account के लिए आपको प्रोसेस में क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, क्या प्रोसेस होता है, ये कंप्लीट जानकारी, पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है, तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। आपको वीडियो पूरा ही देखेंगे तभी जानकारी मिल पाएगी, अन्यथा आपको कोई जानकारी पूर्णतः नहीं मिल पाएगी। इसके लिए आपको असुविधा होगी, तो इसलिए वीडियो को देखना ज़रूरी है। और वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर देना और वीडियो को शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि आपको बैंकिंग से जुड़ी जानकारी, न्यूज़ अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से आपको हमेशा हम देने की कोशिश करेंगे। तो आजकल बैंक में खाता खुलवाना एक बहुत अहम जारी ज़रूरी काम पड़ जाता है लोगों को, बहुत ज़रूरी हो चुका है खाता खुलवाने के लिए। जैसे कि प्रधानमंत्री जनधन खाता योजना जैसे आया था तो उसके चलते सब गरीब से गरीब लोगों ने खाता खुलवाना शुरू कर दिया था और सबके पास खाता खोले जा रहे थे, मतलब बहुत से लोगों ने खाता खुलवाया। तो बहुत ज़रूरी हो चुका है खाता खुलवाना और इसमें ज़्यादातर लोग सेविंग खाता ही खुलवाते हैं। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है खाता खुलवाना, अपने पैसे को सेव रखना। तो इसके बारे में हम आपको बता बताने जाएंगे और भी डिटेल। तो इसमें ज़्यादातर लोग Current account और saving account ही खुलवाते हैं ज़्यादातर बैंकों में। तो सबसे ज़्यादा जो खुलवाने वाला होता है वो सबसे ज़्यादा आपका बचत खाता ही लोग खुलवाते हैं, saving account ही खुलवाते हैं। उसके बाद कुछ लोग बिजनेस पर्पज़ से आपको Current account भी उसमें ओपन कराते हैं। तो बचत खाता हर व्यक्ति के लिए होता है और इसमें saving account अच्छी सुविधाएं भी दी जाती है और अच्छी ब्याज भी लगभग दी जाती है, चाहे वो प्राइवेट बैंकिंग हो या गवर्नमेंट बैंकिंग हो, उसमें अच्छी खासी जो saving account में आपका खाता है तो उसमें अच्छा इंटरेस्ट भी मिलता है, अच्छा खासा ब्याज भी दिया जाता है लगभग सभी बैंकों में, चाहे वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट, लेकिन गवर्नमेंट में से ज़्यादा प्राइवेट सेक्टर में दिया जाता है। और हम बात करते हैं अगर बचत खाता की, तो इसमें जो सुविधाएँ दी जाती है, इसमें क्या क्या सर्विस मिलती है, क्या सुविधाएँ होती है। इसमें आपको एक एटीएम कार्ड फिजिकल दिया जाता है, दूसरा आपको एक चेक बुक दिया जाता है और नेट बैंकिंग की सुविधा दी जाती है। और आजकल यूपीआई भी इसमें ऐड हो चुका है, यूपीआई से भी आप पेमेंट मनी ट्रांसफ़र वगैरह कर सकते हैं। और इसमें आप transaction तो आप चेक से भी कर सकते हैं, एटीएम से कर सकते हैं और नेट बैंकिंग से। तो इस तरह से कई सारी सुविधाएं आपको मिलती है। प्लस इसमें और भी ईमेल सर्विस आपको मेल भी आता है, जो भी आप transaction करते हैं कुछ भी अपडेट होता है और आपका कुछ भी विड्रावल या डिपॉजिट करते हैं तो आपको एसएमएस के माध्यम से आपको एसएमएस सर्विस भी इसमें आपको दी जाती है saving account में। तो ये अच्छी सुविधा है और इसमें एटीएम से आप सेल्फ भी पैसे विड्रॉ कर सकते हैं। और वहीं हम बात करते हैं बैंक में मिनिमम बैलेंस मेंटेन करने के लिए, तो सभी बैंकों में चाहे प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, उसमें सभी बैंकों में एक मिनिमम बैलेंस रखने की लिमिट दी जाती है। फिलहाल सभी बैंकों में दी गई है कि आपको इतना मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना होगा, नहीं तो आपका बैंक अकाउंट क्लोज कर दिया जाएगा और नहीं तो आपका बैंक अकाउंट क्लोज नहीं होगा तो आपको कुछ इसमें पेनाल्टी फ़ीस देना पड़ेगा, चार्ज बैंक को देना पड़ेगा, जो आप मिनिमम बैलेंस अगर आप मेंटेन नहीं करते हैं तो। और इसमें बैंक में एक चीज़ और अपडेट है कि अगर आप बैंक में आपका खाता है, ऑलरेडी है, बट उसमें आप क्या करते हैं, ट्रांजैक्शन नहीं करते हैं काफ़ी दिनों तक, एक साल हो गया, दो साल हो गया, इस तरीके से अगर आप नहीं करते तो आपका बैंक अकाउंट फ्रीज हो जाता है, मतलब लॉक हो जाता है। उसमें आपको ट्रांजैक्शन करने के से पहले लॉक हो जाता है, उसमें आपको अपने नियरेस्ट अपने ब्रांच में जा कर के आपको ई के वाई सी कराना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप के वाई सी करवाते हैं अपने बैंक में जाकर अपने खाते का, तभी आपका जो बैंकिंग प्रोसेस है आपको फिर से चालू हो जाता है, नहीं तो वो प्रोसेस आपको रुक जाता है। तो ये ई के वाई सी, अपना के वाई सी कराना बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है आजकल। अगर आप साल दो साल में ट्रांजैक्शन नहीं करते हैं तो आपको के वाई सी कराना ज़रूरी होता है, तभी आप कर पाते हैं। और बैंक में एक सुविधा और इसमें ऐड कर दिया है डिजिटल दुनिया के चलते ही आजकल आधार पे हो गया है, आधार पेमेंट से। तो आप कहीं भी डिजिटल पेमेंट गेटवे से भी, आप थर्ड पार्टी ऐप से या किसी भी पेमेंट सर्विस से, आप डिजिटल पेमेंट से भी आप फिंगर लगा के अपने अंगूठे से भी पैसे आप आजकल विड्रॉ कर सकते हैं। इसके भी आधार कार्ड, जिसका बैंक अकाउंट में आधार कार्ड लिंक होगा वही फिंगर से अपना पैसे विड्रावल कर सकता है। तो ये भी नया फैसिलिटीज़ इस बार लॉन्च कर दिया गया और सर्विस ये अवेलेबल है। तो इसमें के वाई सी भी है। तो वहीं बात करते हैं अगर प्राइवेट सेक्टर में, तो प्राइवेट सेक्टर में जो मिनिमम बैलेंस रखने की, मेंटेन रखने की जो लिमिट होती है उसमें कुछ ज़्यादा लिमिट होती है उसमें। जैसे सरकारी गवर्नमेंट में मिनिमम बैलेंस मेंटेन करने के लिए कम पैसे रखना होता है, बट प्राइवेट सेक्टरों में ज़्यादा पैसे रखना ज़रूरी होता है। उनका क्या है, अलग ही एक लिमिट और लिमिटेशन होता है कि हम इतना बैलेंस आपको रखना ही पड़ेगा, तभी आप इसमें अकाउंट आप मेंटेन कर पाएंगे, तभी आपका खा, चालू खाता हो या आपका बचत खाता हो या saving अकाउंट हो, कुछ भी हो, तभी आपका मतलब बैंकिंग सर्विस आपको वो बैंकिंग दे पाएंगे, अन्यथा आपका नहीं हो पाएगा। तो मिनिमम बैलेंस रखना ज़रूरी होता है। तो वहीं पे अगर हम बात करते हैं इसमें डॉक्यूमेंट्स के लिए, तो डॉक्यूमेंट्स में आपके पास कोई भी आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए या एड्रेस प्रूफ। आइडेंटिटी प्रूफ में जैसे आपका आधार कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया, वोटर आईडी हो गया, या आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, पासपोर्ट हो गया, ये चीज़ आपका आइडेंटिटी मतलब आपका एड्रेस प्रूफ हो जाएगा। प्लस आइडेंटिटी कार्ड भी होना चाहिए, जैसे आपका पैन कार्ड हो गया, आधार कार्ड हो गया। तो आजकल क्या है, आधार कार्ड और पैन कार्ड कंपलसरी कर दिया गया है कि आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड कंपलसरी होना ही चाहिए। मतलब आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड के बिना आपका खाता खुलेगा ही नहीं। तो आपको पैन कार्ड आपके लिए होना अनिवार्य है और पैन कार्ड और आधार कार्ड में आपका दोनों का नाम सेम होना चाहिए, आपको जो नेम होना चाहिए सब दोनों में सेम होना चाहिए और आपका डेट ऑफ बर्थ भी सेम होना चाहिए। और उसके बाद ये दोनों डॉक्यूमेंट्स होने के बाद आपको आपके पास दो फ़ोटो होना चाहिए, आपका एक करंट मतलब न्यू फ़ोटो आपका दो फ़ोटो होना चाहिए और आपका एक पर्सनल मोबाइल नंबर होना चाहिए और आपका एक ईमेल आईडी होना चाहिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेके आपके अपने नियरेस्ट जिस ब्रांच में आप खाता खुलवाना चाहते हैं वहाँ पे आप पे जा कर के आप विजिट कर सकते हो, चाहे वो गवर्नमेंट बैंकिंग हो या प्राइवेट सेक्टर हो, जैसे आपका State Bank of India, Union Bank of India, Punjab National Bank हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, या प्राइवेट सेक्टर में आपका एचडीएफसी बैंक हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, येस बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया। इस तरह से किसी भी बैंक में आप जा कर के अपना नियरेस्ट जो भी किसी भी बैंक में अपना सुविधा आपको लगे वहीं पर आप जा कर के ये फॉर्म सबमिट करके और अपना सिग्नेचर और अपना दोनों जो भी आप आइडेंटिटी कार्ड देना चाहते हैं जो आप इसमें अटैच करेंगे उसमें आपको दोनों ओरिजिनल आइडेंटिटी कार्ड लेके जाना होगा। जैसे आप आधार कार्ड पैन, पैन कार्ड लेके जा रहे हैं उसमें आपको ओरिजिनल लेके जाना होगा, क्योंकि बैंक में वो ओरिजिनल वेरीफाई देखकर ही वेरीफाई करते हैं, तभी आपका अकाउंट ओपन करते हैं और चालू करते हैं आपकी सर्विस। तो ये हो गया आपको डॉक्यूमेंट्स इसमें देने के बाद। उसके बाद जैसे आप करेंगे तो उसके बाद आपको उसमें प्रोसेस में आप चाहे चेकबुक ले सकते हैं, एटीएम कार्ड ले सकते हैं, नेट बैंकिंग का प्रोसेस भी आप कर सकते हैं। तो यही रहा प्रोसेस saving account का, bachat khata का। तो इसने इसमें इस वीडियो में हमने ये जान वीडियो में आपको ये पूरी जानकारी देने की कोशिश करें हैं। और भी आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट ज़रूर करना कि आपको इसमें क्या प्रोसेस सही नहीं है या क्या प्रोसेस नया होना चाहिए, क्या इस प्रोसेस हटा देना चाहिए, ये कमेंट करके आप ज़रूर बताना इस वीडियो में। और इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपको मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you so much. जय हिंद, जय भारत।